जय हिंद बच्चों। एक JEE उम्मीदवार को क्या-क्या नहीं करना चाहिए। देखिए, हम दो साल तक JEE की तैयारी करते हैं बच्चे, और दो साल के दौरान इतनी ज़्यादा तैयारी करने के बावजूद बीच में कुछ ना कुछ मिस्टेक्स हो जाती हैं, कन्फ्यूज़न हो जाते हैं, भ्रमित हो जाते हैं, और हमारी जो फाइनल प्रिपरेशन है उसमें गड़बड़ हो जाती है और जो इतनी मेहनत है उस पर पानी फिर जाता है। क्या बातें हैं जिनका हम ध्यान रखें तो उस तैयारी आसान हो जाए, JEE की तैयारी हमारे लिए आसान हो जाए, आगे बढ़ना आसान हो जाए। तो ऐसी सात बातें मैं आपके लिए लेकर आया हूं, उन सात बातों पर गौर करें। सबसे पहली बात, समय सारणी ना होना। टाइम टेबल एक संगठन बनाना है अध्ययन का। अध्ययन को यदि आपको संगठित करना है तो आप टाइम टेबल जरूर बनाएं। एट रैंडम पढ़ाई करेंगे तो बहुत सारे महत्वपूर्ण विषय छूट गए, आपकी प्रिपरेशन बराबर नहीं हो पाई, कुछ सब्जेक्ट्स आप ठीक से तैयार नहीं कर पाए। एक बिल्कुल सिस्टमेटिक स्टडी के लिए टाइम टेबल होना जरूरी है ताकि आप हर विषय को, हर सब्जेक्ट को अपने पाठ्यक्रम में शामिल कर सकें और बराबर सबके बारे में स्टडी कर सकें। दूसरी बात, एक ही कंसेप्ट को समझने के लिए कई सारी किताबों का यूज किया तो गड़बड़ हो जाएगी। एक कंसेप्ट को समझने के लिए, किसी कंसेप्ट को समझने के लिए एक या दो बुक केवल प्रिफर करें। क्वेश्चंस करने के लिए भले ही दस बुक प्रिफर कर लें, लेकिन कंसेप्ट समझने के लिए या तो अपना जिस पर आपको आपको भरोसा है, कोई ऑनलाइन स्टडी है, कोई टीचर है, उसके हिसाब से अपने कंसेप्ट तैयार करें। कंसेप्ट तैयार करने में ज़्यादा बुक्स का सहारा ना लें, एक या दो बुक से ही करें। अपने वरिष्ठ शिक्षक जो हैं आपके, जिनको आप मानते हैं, उनके नोट्स तैयार करें और स्टडी करने के लिए, क्वेश्चंस करने के लिए कई सारे बुक्स का आप यूज़ कर सकते हैं। तीसरी बात, फंडामेंटल कंसेप्ट को मिस ना करें, मूल बातों की उपेक्षा ना करें। हम क्या बोलते हैं, डायरेक्ट फॉर्मूला याद कर लो यार, इसके कंसेप्ट कैसे आया है इसको समझने की जरूरत नहीं, ये बिल्कुल गलती ना करें। यदि बेसिक कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा, यदि शुरुआत से आप मूल अवधारणा की बात नहीं करेंगे तो JEE के जो क्वेश्चंस आते हैं वहां आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो आप इस भ्रम में ना रहें कि केवल सूत्र याद कर लिया, केवल सिद्धांत याद कर लिया, उससे काम हो जाए। उसके पीछे कारण क्या है, उस जो बेसिक लॉजिक क्या है, उस लॉजिक को आप जरूर पहले याद करें, मतलब बेसिक कंसेप्ट क्लियर जरूर करें। फिर इसके बाद कभी-कभी क्या होता है, कोई चैप्टर है बहुत ज़्यादा टाइम ले लेता है, तो हम उसी चैप्टर में उलझ के रह जाते हैं और उसी में करते चलते हैं और बाकी चैप्टर जो है वो छूट जाते हैं। तो यदि ऐसा हो कि कोई चैप्टर आपको ज़्यादा कंफ्यूज हो रहा कर रहा हो, ज़्यादा टाइम ले रहा हो, तो उस चैप्टर को आप ड्रॉप कर दें। उसके बेसिक बेसिक कंसेप्ट को आप चिन्हित कर लें, एक बार लिख लें, परीक्षा के समय बाद में उसको फिर मौका मिलेगा। लेकिन ऐसा ना हो कि उसी सब्जेक्ट को आप पूरा टाइम देते रहें और आपके दूसरे सब्जेक्ट छूट जाएं। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि एक ही सब्जेक्ट आपको उलझा के ना रख दे, इसलिए सभी सब्जेक्ट का ध्यान रखना है, सभी को तैयारी करना है। फिर नेक्स्ट वन, अगली बात, अगली बात, गति का विकल्प। हम क्वेश्चन में स्पीड बढ़ाते हैं, स्पीड बढ़ाओ, खूब अच्छी बात है बढ़ाओ, पर जब हम एग्जाम में क्वेश्चन करते हैं ना तो स्पीड जल्दी जल्दी करने में कई सारे क्वेश्चन, पूरा क्वेश्चन सॉल्व किया, फास्ट किया और क्वेश्चन छोड़, आंसर गलत, गलत आंसर पर टिक कर दिया, गलत आंसर पर निशान लगा दिया। क्यों? क्योंकि सटीकता नहीं है, एग्जैक्टनेस नहीं है। तो थोड़ा सा माइंड बिल्कुल अवेयरनेस रखें कि गति को तो रखें, गति तो रखना पड़ेगी, लेकिन सटीकता का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि गति का विकल्प हो सकता है, लेकिन आप जो शॉर्टकट जैसे बोलते हैं ना, एक क्वेश्चन को आप फास्ट कर रहे हैं और एक क्वेश्चन को आपने बिल्कुल कंसेप्ट समझा और डायरेक्ट आंसर तक आपकी अप्रोच बने, तो कैसे अप्रोच बने, कैसे सटीक क्वेश्चन तक आप पहुंचे, इस बात का आप ध्यान रखें। फिर एक बच्चे एक और बात गलती करते हैं कि आपकी हॉबीज, आपके शौक आप छोड़ दें, ऐसा मैं आपसे बिल्कुल नहीं बोलूंगा, पर मैं ऐसा भी नहीं बोलूंगा कि आप अपने शौक में ही डूब जाएं, पर टाइम को कम कर दें। आप जब शौक में अपने उतरेंगे थोड़ी देर के लिए ही, तो आपको एक बूस्टअप मिलेगा, आप वापस से तरोताजा हो जाएंगे, फिर से आप तैयारी में और अच्छे से जुट पाएंगे। तो अपनी हॉबीज को छोड़े नहीं, पर हाँ थोड़ा सा शॉर्ट कर दें। पर बिल्कुल भी यदि आपने छोड़ दिया तो हो सकता है आप नर्वस हो जाए, आपके जो है आपकी पढ़ाई में फर्क पड़े, आपका संकल्प कम हो जाए। आपका दृढ़ संकल्प बनाना है, आपका संकल्प बढ़ाना है। कई बार आपकी थकावट शौक आपका दूर कर देगा कि आप बहुत देर से थके हुए, थोड़ी देर के लिए आपने जो आपकी हॉबी है, जिसका भी आप खेलते हैं या करते हैं, उसके लिए थोड़ी देर आप उसमें चले गए, फिर से आप फ्रेश हो गए। शौक पर आप चाहें तो एक आध दो घंटे बिल्कुल खर्च कर सकते हैं पूरे टाइम के साथ, और फिर अपनी स्टडी को बरकरार रखें। और सबसे महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट बात, जो सेवंथ बात मैं आपको बताने जा रहा हूं, हेल्थ इज वेल्थ. हेल्थ का ध्यान नहीं रखेंगे तो सारी गड़बड़ हो जाएगी। मानसिक रूप से भी आप काम नहीं कर पाएंगे, शारीरिक रूप से भी आप काम नहीं कर पाएंगे। एक सामान्य गलती बच्चे से होती है कि वो सोचता है कि मैं कम सोऊंगा तो ज़्यादा पढ़ पाऊंगा। इस भ्रम को बराबर निकाल दें, क्योंकि जब आप सोते हैं तो आप एनर्जी कलेक्ट करते हैं। प्रॉपर नींद लें, छः से सात घंटे या आठ घंटे तक प्रॉपर सोएं। सोने के बाद आप जो एक घंटे में पढ़ सकते, आप जो दो घंटे में पढ़ सकते हैं वो आप एक घंटे में ही पढ़ लेंगे। यदि आप नींद नींद में रहे तो दो घंटे पढ़ने तो बैठे रहेंगे, लेकिन आपकी कुछ तैयारी हो नहीं पाएगी। तो स्वास्थ्य में सबसे पहले आती है नींद और दूसरा आता है भोजन। अच्छे भोजन का ध्यान रखें, हेल्दी फूड का ध्यान रखें। ये जंक फूड, समोसा, कचौरी, ये सब, इन सब में वो नहीं करें, जंक फूड का सेवन न करें, पौष्टिक भोजन करें, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रहें, तरोताज़ा बने रहें। हो सके तो थोड़ा सा व्यायाम करें, योग करें, मेडिटेशन करें डेली, और अपने माइंड को फ्रेश रखें। अपने घर वालों से बिल्कुल अच्छा सा एक हेल्दी वातावरण रखें, चिड़े नहीं, नाराज नहीं हो, इरिटेट नहीं हो। इन बातों का यदि आप, इन सात बातों का बच्चों यदि आप ध्यान रखते हो तो निश्चित रूप से आपकी तैयारी में ये सहायता करेगी। देखिए, तैयारी तो आपको ही करना है, पर उसमें आपको ये सात बातों का यदि आप ध्यान रख रहे हैं तो आपकी जो मिस्टेक्स हैं एग्जाम के समय आपसे वो नहीं होगी और आप एग्जाम में सिलेक्ट होंगे। ये मैं आप, मैं अपनी तरफ से आपको शुभकामनाएं देता हूँ। Thank you all, all the best, जय हिंद।